बेटा हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है find distance between two planes. मेरे को दो प्लेन्स की इक्वेशंस गिवन है जनरल फॉर्म में, कार्टेशियन फॉर्म है। तो मैंने इन दोनों प्लेन्स के इन बिटवीन डिस्टेंस निकालना है, ठीक है। तो अभी देखो, जब कभी भी आपको दो प्लेन्स के इन बिटवीन डिस्टेंस निकालने का वो बोलेगा तो एक चीज़ याद रखना कि वो जो दो प्लेन आपको गिवन होएँगे ना, वो दोनों के दोनों प्लेन आपस में पैरेलल होएँगे, ठीक है। जैसे ये वाला जो फर्स्ट वाला प्लेन है, इसकी जो नॉर्मल है उसके डायरेक्शन रेशियोज क्या होएँगे, direction ratios of normal first plane के अंदर वो होएँगे बेटा टू, वन एंड थ्री। अगर मैं सेकंड प्लेन की बात करूँ तो इसके डायरेक्शन रेशियोज, इसके नॉर्मल के डायरेक्शन रेशियोज भी क्या हैं, टू, वन एंड थ्री, ठीक है। ये मेरे पास है A one, B one, C one, ये मेरे पास है A two, B two and C two. अगर मैं इनकी रेशियो निकालूं A one upon A two तो कितना आता है, टू अपॉन टू, वन आता है। Then B one upon B two की वैल्यू निकालूं, वन अपॉन वन, वो भी वन आएगा। Then C one upon C two की वैल्यू थ्री अपॉन थ्री, वो भी कितना आएगा मेरे पास, वन आएगा, ठीक है। तो देखो डायरेक्शन रेशो की जो रेशो है वो इक्वल है, तो यहाँ से मेरे को एकदम से क्लियर हो जाएगा कि जो हमारे गिवन प्लेन है वो पैरेलल है, ठीक है। तो हमेशा जो प्लेन्स आपको गिवन होंगे ना वो पैरेलल ही होंगे, क्योंकि ये दोनों पैरेलल प्लेन्स के इन बिटवीन ही ये वाला जो कॉन्सेप्ट है, जो इसकी एग्जिस्टेंस वो बनती है, ठीक है। तो अभी दोनों प्लेन्स पैरेलल हैं तो डायग्राम ड्रॉ कर लेते हैं दोनों प्लेन्स का, ठीक है। मान लो ये मेरा फर्स्ट प्लेन है, ओके, ये मेरा फर्स्ट वाला प्लेन है। इस तरह से दूसरा, ये मेरा दूसरे वाला प्लेन है, ये दूसरा प्लेन है हमारा, ठीक है। अभी दोनों पैरेलल हैं। दे, अभी देखो देखने में भी मैंने डायग्राम ऐसे ड्रॉ किया कि आपको लगे कि ये दोनों पैरेलल हैं। अभी इन दोनों के इन बिटवीन जो मतलब गैप है, जो डिस्टेंस है, डिस्टेंस बेटा हमने हमेशा परपेंडिकुलर ही निकालना है, चाहे मेंशन हो चाहे मेंशन ना हो। तो डिस्टेंस जो हम कंसिडर करेंगे वो परपेंडिकुलर ही करेंगे। तो अभी इन दोनों के इन बिटवीन जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है वो हमने फाइंड करना है। तो अभी बात आती है कि कैसे क्वेश्चन को सॉल्व करना है। देखो बेटा, मैंने पीछे फॉर्मूला स्टडी किया है कि एक पॉइंट से एक प्लेन का डिस्टेंस कैसे निकालते हैं। तो सेम फार्मूला मैंने यहाँ पे भी यूज़ करना है। अब आप हैरान होगे कि ये कैसे होगा, क्योंकि वहाँ पे सिचुएशन कुछ और था, यहाँ पे सिचुएशन कुछ और है। वहाँ पे एक साइड पे प्लेन था, एक साइड पे पॉइंट था, लेकिन यहाँ पे दोनों तरफ बेटा प्लेन्स ही प्रेजेंट हैं। तो आपके माइंड में एक बात आएगी कि ये कैसे पॉसिबल है, कैसे हम उस फॉर्मूले को यहाँ पे यूज़ करेंगे। तो बेटा अभी मैं आपका डाउट जो है वो क्लियर कर देता हूँ। ऐसा है कि मैंने ना जैसे इन दोनों प्लेन्स में से किसी एक प्लेन के ऊपर हमने पॉइंट लेना है। जैसे मान लो कि मैंने ना इस प्लेन के ऊपर एक ये वाला एक जो पॉइंट है ना वो मैंने कंसिडर कर लिया। अभी मैंने इस पॉइंट से इस प्लेन का डिस्टेंस निकालना है, तो जितना डिस्टेंस इस पॉइंट का इस प्लेन से होएगा उतना ही डिस्टेंस इस प्लेन का इस प्लेन से होएगा। क्यों? क्योंकि ये वाला जो पॉइंट है वो इस प्लेन के ऊपर लाई करता है, इसलिए जितना पॉइंट का डिस्टेंस है प्लेन से उतना ही प्लेन का डिस्टेंस होएगा दूसरे प्लेन से। तो इस तरह से हम आ, मतलब जो प्रीवियस फार्मूला है उसको यूज़ करेंगे। अभी बात आती है कि ये वाला जो पॉइंट है इसके कोऑर्डिनेट्स हम कैसे कंसिडर करेंगे, मतलब कैसे निकालने हैं वो, तो उसके बारे में भी बात करते हैं। अभी मान लो ये वाला प्लेन फर्स्ट वाला है और ये वाला प्लेन सेकंड वाला है, तो बेटा इक्वेशंस लिख लेते हैं दोनों की। फर्स्ट वाले की इक्वेशन है two x plus one y plus three z minus two equals to zero. दूसरे की है two x plus one y plus three z plus eleven equals to zero. अभी फर्स्ट वाले प्लेन के ऊपर हमने पॉइंट कंसिडर करना है, तो वो कैसे पॉइंट के कोऑर्डिनेट निकालने हैं उसके बारे में बात करते हैं। Consider any point on plane, जिस प्लेन पे लेना है उसकी इक्वेशन लिखो, हमने इसके ऊपर लेना है तो इसकी इक्वेशन है two x plus one y plus three z minus two equals to zero. अभी देखो बेटा जो प्लेन की इक्वेशन है उसके अंदर बेटा टोटल तीन वेरिएबल्स हैं, तो मैंने क्या करना है कि मैंने तीन में से किसी दो वेरिएबल को इक्वल्स टू ज़ीरो सब्सटीट्यूट करना है, ठीक है। जैसे मान लो कि यहाँ पे मैं क्या करता हूँ कि x और z को इक्वल्स टू ज़ीरो सब्सटीट्यूट कर देता हूँ। X, x की वैल्यू को भी ज़ीरो कंसिडर कर लेता हूँ और z की वैल्यू को भी मैं ज़ीरो कंसिडर कर लेता हूँ। तो ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा two into zero one y plus three into zero minus two equals to zero. तो यहाँ से बेटा y की वैल्यू कितनी आ जाएगी, वो आ जाएगी टू। तो देयरफॉर एनी जो पॉइंट रहेगा एनी पॉइंट के जो कोऑर्डिनेट्स होंगे वो क्या आएँगे, zero comma two comma zero. अभी एक बात और है कि ये मत सोचना कि हमेशा x और z को ही ज़ीरो सब्स्टिट्यूट करना है, बेटा किसी दो को करना है वो आपकी मर्जी है, आप किसको करना चाहते हो ये आप पे डिपेंड करता है, जैसे भी कर लो, जैसे मर्जी कर लो बेटा, आंसर हर केस में सेम आएगा। तो अभी ये वाला जो पॉइंट है इसके कोऑर्डिनेट्स मेरे को मिल गए zero comma two comma zero. अभी मैंने इस पॉइंट का इस प्लेन से डिस्टेंस निकालना है, तो डिस्टेंस फॉर्मूला यूज़ करते हैं। वो फॉर्मूला होता है a into x one, b into y one, c into z one plus d upon under root a square plus b square plus c square. ठीक है, अभी बेटा ये मेरे पास ए है, ये बी है, ये सी है और ये डी है। ये बेटा एक्स वन है, ये वाई वन है, ये जेड वन है। अभी कुछ भी नहीं करना, जस्ट वैल्यूज़ को सब्सटीट्यूट करो तो मेरे पास आएगा two into zero, one into two, then three into zero plus eleven upon under root two का स्क्वायर, then plus one का स्क्वायर, then three का स्क्वायर। तो मेरे पास क्या आएगा, मेरे पास आ जाएगा two into zero zero, one into two two, three into zero zero, eleven upon under root two का स्क्वायर फोर प्लस वन, थ्री का स्क्वायर नाइन। तो बेटा इलेवन प्लस टू कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा थर्टीन। अभी थर्टीन एक पॉजिटिव नंबर है तो उसका मॉडुलस आपको मेंशन करने की यहाँ पे बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। और नीचे कितना आ जाएगा, nine plus one ten upon hundred fourteen. तो ये बेटा मेरा इस प्लेन का इस प्लेन से डिस्टेंस आ जाएगा। तो इस तरह से बेटा हमने इस क्वेश्चन को करना है। ये प्रीवियस क्वेश्चन से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसको प्लीज़ ध्यान से समझना, ध्यान से इस क्वेश्चन की प्रैक्टिस करना। ओके बेटा।